हेलो प्रेंड वैलकम टू अभीना निटिंग आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा किट्स स्वेटर डिजाइन लेकर आई हूं आप बच्चों के स्वेटर में इसे डाली बहुत प्यारा लगता है और यह दिखिए बहुत आसाने से बन जाता है छोटे-छोटे ब्लॉक्स बहुत अच्छे लगते हैं इसमें और यह हमारा पैटरन जो है दो चार फंदों पर हमारा इस्टेल just then a तो चलिए इस पैटरन को बनाना शुरू करते हैं पैटरन को बनाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ब्रावर में बैल आइकन का बटन है उसे जरूर प्रेस करें ताके मेरी कोई भी नई वीडियो आप मिस नहीं कर प अच्छा आए तो चलिए अपने डिसाइन को बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमें क्या करना है हम दो फंदे इसी कलर से बुन लेते हैं जो हमारा प्राइमरी कलर है एक दो इसके बाद हम दूसरा कलर लेकर आएंगे यहां पर हम दूसरा कलर आट करेंगे इसमें इस कलर से हमें दो फंदे बुनने हैं अब देखिए पहले वाले कलर से हमें छे पंदे बुनने हैं दो तीन चार पांच और यह छे इसके बाद हमें फिर से सेकेंड कलर लेकर आना है इससे हमें दो फंदे बुनने हैं फिर पहले वाले कलर से हमें चार भंदे बुनने हैं अब आ जाते हैं इसकी हम उल्टी सलाई पर तो उल्टी सलाई को देखिए इसी कलर से हमें चार भंदे फिर से बुन लेने हैं उल्टी सलाई में हमें कुछ नहीं करना है जो भी कलर हमने जिस कलर से भी हमने जितने भंदे बुने हैं उसी कलर से हमें उन भंदों को उल्टी साइट से उल्टा बुन लेना है यह देखिए इसी तरह का से देखें उन्टे से लाई हमारी कम्प्लीट होगा अब देखें हमें इसी कलर से फिर से दो फंदे गुनने है फंदो को च्छै कर लेना है यानि के छे बुनने है दो तिन चार पांच और ये च्छै पंदे बंगे अब फिर से पहले कलर से हम दो फंदे बुनेंगे फिर से छे पंदे बुनेंगे इस दीखें ये सलाई हमारी हैं कम्प्लीट हो गई उल्टी सलाई को हम उसी तरीके से इनी फंदों को सेम बुन दे हुए इसी कलर से इनको इसी कलर से बुनते हुए पूरी सलाई कम्प्लीट हो गई तो देखे उल्टी सलाई हमने पूरी उल्टी सेम बुन ली है अब देखे क्या करेंगे अब हमें यहां पर अपना second color लेकर आना है और यहां पर हमें यह white color से बुन देने हैं 6 फंदे देखे 3 4 5 6 यह 6 फंदे बुन दिये इसके बाद अब हमें इससे 2 फंदे बुनने हैं second color से इसके बाद फिर से हम 6 फंदे बुनेंगे एक तो तीन चार पांद छे फिर से हम यह तो फंदे बुनेंगे पहले color से यह इस तरीखा से हमने 6 दो 6 दो करके बुने हैं फिर से हम उन्टे सलाई सेम बुनेंगे यह देखे इस तरह से हमने बुने थे दो एक color से और 6 color से उसी तरह से हमें उन्टे सलाई में बुनने हैं तो यह देखे अब आ जाते हैं इसके सीधी सलाई पर तो यहां पर कैसे करना है यह देखे अब हमें यहां पर अपना पहला color लेकर आना है यानि के जो primary हमारा color है इस से हम यह देखे चार फंदे बुनेंगे देखे चार फंदे हम नहीं है आपने primary color से बुने है secondary color से दो फंदे बुनेंगे देखे इस तरीक ऐसे अब हमें छे फंदे बुनने हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे फिर से हम दो फंदे बुनेंगे दो फंदे बुनेंगे इस color से तो यह देखे अब हमें उल्टी सलाई सेम उल्टी बुननी है सेम color पर सेम color बुनना है हमें कुछ नगे करना है हमीकी सलाई में यहां पर इसको उल्टी सलाई को बुलनेते हैं यह देखे तो यह हमारी यह पर आठ सलाई कंप्लीट हुई है और आठ सलाई में हमारा पैटरन भी कम्प्लीट हो जाता है तो यहां पर यह देखिए यह आठ वी सलाई है हमारी इसको पुरा कर लेते हैं यह देखिए यहां पर यह अर्टसलाई हमारी कम्प्लीट हो गई और यह इस तरह से हमारा पैटरन बन कर आया है और देखिए कितना प्यारा लगता है और आप इसे मल्टी कलर में भी बना सकते हैं आप इसका बेस कलर यही रखी कोई भी एक रख सकते हैं और उसके बाद आप यह जो इसमें ब्लॉक बनाएंगे इसने आप अलग-अलग कलर के बना सकते हैं और इंशाला मैं आपको मल्टी कलर में भी इसको बना कर दिखाऊंगी, बहुत सुन्दर लगता है ये, तो ये डिजाइन आपको मेरा कैसा लगा, अगर पसंद आता है, तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर करें, मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें, फिर से एक नए डिजाइ के साथ तब तक के लिए, गुड़ बाई, थैंक यू,